तो फ्रेंड्स देख सकते हैं जैसे कि हम लोग जैसे कि सारा फोटो हम लोग अपलोड कर दिए, उसके बाद क्या आया हमारा review page online application form number हमारा आ चुका है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस है नॉट सबमिटेड, अभी तक हम लोग सबमिट नहीं किए क्योंकि हम लोग अभी तक पेमेंट नहीं किए, ठीक है। यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा एक बार आपको ना candidates name, father's name, mother's name, date of birth, gender, category, person with disability, question paper medium और स्टेट फ्रॉम वेयर ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट पास। क्योंकि फ्रेंड्स ये बाद में आपका चेंज नहीं होगा, इसलिए ये, ये पॉइंट्स को आप जरूर चेक कर ले एक बार, ठीक है। अगर आपको इसमें कुछ भी एडिट करना है तो आपका यहाँ पे पेंसिल वाला बार दिख रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। वापस आप सब चीज अपना चेक कर लीजिए, पर्सनल डिटेल, ये जो आपका पर्सनल डिटेल है, कैंडिडेट्स नेम, यहाँ पे देखिए आपका कैंडिडेट्स नेम आपका यहाँ पे हर्ष आ गया, ठीक है। कैंडिडेट्स डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे जाके आप सारा चीज चेक कर सकते हैं, ठीक है। सारा चीज आप एक एक करके चेक करिए अपना। उसके बाद सेकंड में क्या आता है आपका एजुकेशन डिटेल। एजुकेशन डिटेल आप एक बार अपना चेक कर लीजिए, टेंथ और इक्विवेलेंट का, ठीक है, क्या आप सही डालें कि नहीं, ये तो हम लोग चेक कर चुके हैं पहले। उसके बाद हमारा आता है ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट एजुकेशन डिटेल, तो ट्वेल्थ का भी हम लोग चेक कर सकते हैं, ट्वेल्थ का भी हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट एजुकेशन डिटेल का, ठीक है। उसके बाद हमारा आ रहा है यूनिवर्सिटी प्रोग्राम सिलेक्शन, हम लोग सेलेक्ट क्या किए हैं, कौन सा प्रोग्राम हम लोग लेना चाह रहे हैं वो सेलेक्ट किए हैं, वो भी आप अगर आपको एडिट करना है तो यहाँ पे आपका पेंसिल वाला बार दिया हुआ है, आप देखिए यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे जाके आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद टेस्ट पेपर सब्जेक्ट सिलेक्शन, यहाँ पे हम लोग क्या क्या सब्जेक्ट सेलेक्ट किए हैं वो भी यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, वो भी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद हमारा आ रहा है एग्जामिनेशन सेंटर डिटेल, जो भी हम लोग सेंटर फिल किए, जहाँ पे हम लोग कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट देने जाएंगे वो हमारा यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, वहाँ पे यहाँ पे हम लोग वो भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पे जाके। और अगर हमारा देखिए हम लोग जैसे पेंसिल पे क्लिक किए तो हमारा यहाँ पे आ गया, ठीक है। और हम लोग अगर कुछ चेंज करना है तो यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, नहीं चेंज करना है तो सेव करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग कहाँ पे थे, एग्जामिनेशन सेंटर डिटेल्स पे, ठीक है। हाँ तो यहाँ पे थे हम लोग, देखिए यहाँ पे पेंसिल पे क्लिक किए तो हम लोग डायरेक्ट वहाँ पे चल के एडिट कर सकते हैं हम लोग का एग्जामिनेशन सेंटर, ठीक है। उसके बाद क्या आ रहा है हमारा प्रेजेंट एड्रेस, जो हमारा एड्रेस सेलेक्ट किया वो सही है कि नहीं, अगर कुछ इसमें आपको चेंज करना है तो आप यहाँ पे जाके सेलेक्ट करके चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या आ रहा है हमारा परमानेंट एड्रेस, ठीक है। उसके बाद क्या आ रहा है हमारा अपलोड स्कैन फाइल्स, जो भी आप अपलोड किए अपना फोटोग्राफ, एक बार आप यहाँ पे जाके व्यू करके आप खोल के देख सकते हैं कि हमारा फोटोग्राफ है वो सही है कि नहीं। जैसे आप व्यू व्यू पे क्लिक करिएगा तो आपका देखिए जो भी आप फोटोग्राफ डाले यहाँ पे आपका आ जाएगा डिस्प्ले होके, ठीक है। उसी तरह आप अपना सिग्नेचर भी व्यू करके देख सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद हमारा आ रहा है फी डिटेल्स। देखिए हमारा स्लॉट वन के लिए 650 लगेगा और स्लॉट टू के लिए 650 लगेगा, क्योंकि मैं जनरल के लिए डाला हूं इसीलिए हमारा दोनों में 650 650 लगेगा, ठीक है। उसके बाद क्या करें हमारा, देखिए एक एक करके यहाँ पे चेक करना है हम लोग को, वेरीफाई करना है एक एक करके particular checklist to be verified. जैसे माय नेम इज हर्ष हम लोग यहाँ पे डाले, हम लोग अपना नाम क्या डाले, मेरा नाम मैं अपना डाला हूँ हर्ष, तो यहाँ पे मैं अपना देखिए मेरा नाम हर्ष है, अगर ये सही है तो यहाँ पे टिक करिए, ठीक है। My father name is X Y Z, अगर ये आप फादर नेम आपके एक्स वाई जेड है तो आप यहाँ पे क्लिक करिए, ठीक है। अगर सही है, कोई डाउट है तो आप वहाँ पर वहाँ पे जाके एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। कोई डाउट है तो आप एडिट कर सकते हैं, बाकी अगर करेक्ट है तो आपको यहाँ पे बस टिक करते जाइए। My mother name is A C B D, तो यहाँ पे टिक कर लिए, ठीक है। My guardian name is Rohit, ठीक है, मैं यहाँ टिक कर लिए। My date of birth is ये, माई डेट ऑफ बर्थ ये फाइव टू टू थाउजेंड सिक्स, ये सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। माई जेंडर इज मेल, अगर आपका जेंडर कुछ चेंज करना है तो आप जेंडर चेंज कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे एडिट एडिट कर पे जाके। My category is general unreserved, अगर आप सही डालें तो यहाँ पे टिक करिए। My education details are correct, आपका जो एजुकेशनल डिटेल आप जितना भी डालें अगर वो करेक्ट है, आप एक बार चेक कर लिए तो यहाँ पे टिक कर लीजिए। My state from where I passed appearing in twelfth, जहाँ से भी आप ट्वेल्थ पास किए हैं, जैसे कि यहाँ पे दे, दे रहा है मेरा कि मैं दिल्ली से पास किया हूँ, तो दिल्ली यहाँ पे अगर मैं सही डाला हूँ, अगर मेरा सही यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे सही टिक करूंगा, ठीक है। I have read the university admission guidelines and eligibility criteria and choose my exam, अगर आप ये चूज कर लिए हैं तो आपका यहाँ पे टिक करिए। My question paper medium is correct which is English, मैं इंग्लिश सेलेक्ट किया हूँ अपने पेपर का मीडियम, जो भी मैं पेपर दूंगा वो इंग्लिश में रहेगा, अगर वो मैं सही सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पे सही कर लिए। My choice of examination is in order of preference, देखिए प्रेफरेंस वन है मेरा उत्तर प्रदेश गाजियाबाद, जिसका कोड है centre code UP zero seven. Second है मेरा उत्तर प्रदेश मेरठ यूपी फोर्टीन, ठीक है। तो ये मेरा चार सेंटेंस चार प्रेफरेंस सेंटर है, अगर वो मैं सेलेक्ट किया हूँ और मेरा सही है, उसमें कोई एडिट नहीं करना है तो ठीक है। चलिए आगे प्रोसीड करते हैं। I have verified my university program selection and apply for eligible programs, जो भी मैं प्रोग्राम सेलेक्ट किया हूँ वो सही है, उसमें कोई चेंज नहीं करना है तो यहाँ पे टिक कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद क्या है, इसके बाद क्या है हमारा, I hereby declare that I have fill up this online application carefully, ठीक है। तो आपका यहाँ तक के बाद आपका डिक्लेयर करना है कि जो भी आप भरे हैं वो सही भरे हैं कि नहीं। अगर आप सही भरे हैं कोई दिक्कत नहीं है तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए आई हेयर बाई डिक्लेयर, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद देखिए जो भी इसमें एक बार और पूछा है, the information given above is true for the best of my knowledge and belief, I am responsible for the correctness of the information provided by me in the application form and the documents uploaded along with it. In case of its discover at later date in the subsequent stages of admission process that the information is incorrect. ठीक है, I understand that my candidates is liable to be cancelled and further action may be taken against me by NTA or the other participating institution और अदर अथॉरिटीज। तो आपका जो भी भरे आप वो सही भरे तो यहाँ पे टिक करिए, अगर कुछ आपको डाउट लग रहा है तो पहले जाके आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे बोल रहा है कि ठीक है आप, आप क्या करना है, एनटीए को आप सबमिट करना है अपना फॉर्म, तो आप उसके लिए रेडी हैं? हाँ तो हम रेडी हैं। ठीक है, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप वापस से पीछे जाके चेक कर सकते हैं। इसके आगे आपको क्या करना है, प्रोसीड टू अ पेमेंट। ठीक है, तो प्रोसीड टू पेमेंट में जाके आप प्रोसीड कर सकते हैं पेमेंट के लिए।